बोलो एकादशी मैया की जय। बोलो आमल की एकादशी मैया की जय। आज भक्तों आमले की एकादशी है जो 12 बजे शुरू हो गई है और कल एक बजे समाप्त हो रही है। इसका बहुत महत्व, बहुत फल है। तो आइए हम और आप सब लोग इस कथा को श्रवण करते हैं। भगवान श्री कृष्ण ने कहा कि मैंने विजया एकादशी का माध्यम सुन लिया है, अब आप फागुन के, भगवान ने कहा, भगवान से युधिष्ठिर ने कहा, अब फागुन शुक्ल पक्ष की एकादशी का नाम और माध्यम बताने की कृपा कीजिए। किससे कहा? भगवान कृष्ण से। किसने कहा? युधिष्ठिर ने। भगवान श्री कृष्ण बोले, महाभाग धर्मनंदन सुनो, तुम्हें इस समय वह प्रसंग सुनाता हूँ जिसे राजा मानदाता के पूछने पर महात्मा वशिष्ठ से कहा था। फागुन शुक्ल पक्ष की एकादशी का नाम आमल की एकादशी है। जो फागुन की जो आज एकादशी है उसका नाम आमले की एकादशी है। इसका पवित्र व्रत विष्णु लोक की प्राप्ति कराने वाला है। इसका जो भी व्यक्ति यदि व्रत करता है तो उसे विष्णु लोक की प्राप्ति होती है, इसलिए आमल की एकादशी का व्रत अनुष्ठान करना चाहिए। मानदाता ने पूछा, द्विश्रेष्ठ, यह आमल की कब उत्पन्न हुई थी, मुझे बताइए। वशिष्ठ जी ने कहा, महाभाग सुनो, पृथ्वी पर आमल की का उत्पत्ति किस प्रकार हुई, यानी आंवले की उत्पत्ति किस प्रकार हुई मैं बताता हूँ। वशिष्ठ जी ने कहा, तब यह बताता हूँ, आमल की महान वृक्ष है। यह हम और आप सभी जानते हैं कि आंवला एक वृक्ष है जो सब पापों का नाश करने वाला है। भगवान विष्णु के थूकने पर उत्पन्न उनके मुख से चंद्रमा के समान कांतिमान एक बिंदु प्रकट हुआ। जब भगवान विष्णु ने थूका तो एक उनके थूक से क्रांतिमान बिंदु उत्पन्न हुआ। वह बिंदु पृथ्वी पर गिरा, उसी से आंवले की यानी आंवले का महान वृक्ष उत्पन्न हुआ। यह सभी वृक्षों का आदिभूत कहलाता है। जो आंवला है सब वृक्षों में आदिभूत कहा जाता है। इसी समय समस्त प्रजा की सृष्टि करने के लिए भगवान ने ब्रह्मा जी को उत्पन्न किया। उन्हीं से इस प्रजाओं की सृष्टि हुई। देवता, दानव, गंधर्व, यक्ष, राक्षस, नाग तथा निर्मल अन्न कण वाले महर्षियों को ब्रह्मा जी ने जन्म दिया। उनमें से देवता ऋषि उस स्थान पर आए जहाँ विष्णु प्रिया आमली की, की का वृक्ष था, यानी आंवले का जहाँ वृक्ष था वहीं पर सब लोग आ गए। महाभाग उसे देखकर देवताओं को बड़ा विस्मय हुआ। वे एक दूसरे पर दृष्टिपात करते हुए उत्कृष्टता पूर्वक उस वृक्ष की ओर देखने लगे और खड़े खड़े सोचने लगे कि प्लक्ष पाकर आदि वृक्ष तो पूर्व कल्प की ही भांति हैं, जो सबके सब हमारे परिचित हैं, किंतु इस वृक्ष को हम नहीं जानते। उन्हें इस प्रकार चिंता करते देखकर आकाशवाणी हुई, महर्षियों, यह सर्वश्रेष्ठ आमल का आमलकी का वृक्ष है जो विष्णु को प्रिय है। इसके स्मरण मात्र से ही गोदान का फल प्राप्त मिलता है। यदि आपने यह कह दिया आंवले का वृक्ष, उससे ही आपको गोदान का फल प्राप्त हो जाता है। स्पर्श करने से इससे दूना फल, यदि इसको छू लिया आंवले के वृक्ष को आपने प्रतिदिन, तो गौदान से दूना फल प्राप्त हो जाता है। भक्षण करने से तिगुना पुण्य प्राप्त होता है। यदि आपने इसको आज श्रम खा लिया तो तिगुना फल प्राप्त हो जाएगा। इसलिए सदा प्रयत्न पूर्वक आमलकी का सेवन करना चाहिए। यह समस्त पापों को हरने वाला वैष्णव वृक्ष का बताया गया है। इसके मूल में विष्णु, इसके ऊपर ब्रह्मा और स्कंद में परमेश्वर भगवान रुद्र, शाखा में मुनि, टहनियों में देवता, पत्तों में वसु, फूलों में मरुतगण तथा फलों में समस्त प्रजापति वास करते हैं। आंवले का फल सब देखते ही हैं। आंवले की सर्वदेवमयी बताई गई है। अतः विष्णु भक्त पुरुषों के लिए यह परम पूज्य। ऋषि बोले, अव्यक्त स्वरूप से बोलने वाले महापुरुष, हम लोग आपको क्या समझे? आप कौन हैं? देवता हैं या कोई और? हमें ठीक ठीक बताइए। आकाशवाणी हुई, जो संपूर्ण भूतों के कर्ता और समस्त भुवनों के स्पष्टा हैं, जिन्हें विद्वान पुरुष भी कठिनता से देख पाते हैं, वही सनातन विष्णु मैं हूँ। ये किसने कहा? ये आंवले के वृक्ष ने सब कुछ कहा देवताओं से। देवादिदेव भगवान विष्णु का कथन सुनकर उन ब्रह्म कुमार महर्षियों के नेत्र आश्चर्य से चकित हो उठे। उन्हें बड़ा विस्मय हुआ। वे आदि अनंत रहित भगवान की स्तुति करने लगे। ऋषि बोले, संपूर्ण भूतों के आत्मभूत आत्मा और परमात्मा को नमस्कार है। अपनी महिमा से कभी अच्युत न होने वाले अच्युत को नित्य प्रणाम है। अंतर्हित परमेश्वर को बारंबार प्रणाम है। दामोदर कवि सर्वज्ञ और यज्ञेश्वर को नमस्कार है। मायापते आपको प्रणाम है। आप विश्व के स्वामी हैं, आपको नमस्कार है। ऋषियों के इस प्रकार स्तुति करने पर भगवान श्री हरि संतुष्ट हुए और होते हुए बोले, महर्षियों, तुम्हें कौन सा अभिष्ट वरदान दूं? ऋषि बोले, भगवान यदि आप संतुष्ट हैं तो हम लोगों के हित के लिए कोई ऐसा व्रत बतलाइए जो स्वर्ग और मोक्ष का फल देने वाला, प्रदान करने वाला हो, यानी स्वर्ग में मोक्ष प्रदान करे, ऐसा व्रत बताइए। तब विष्णु जी बोले, महर्षियों, फागुन शुक्ल पक्ष में यदि पुण्य पुष्य नक्षत्र में युक्त द्वादशी हो तो वह महान पुण्य देने वाली और बड़े बड़े पातकों का नाश करने वाली होती है। द्विजवरों, उसमें से जो विशेष कर्तव्य है उसको सुनो। आमल की एकादशी में आंवले के वृक्ष के पास जाकर वहाँ रात्रि में जागरण करना चाहिए। जैसे ये आंवले का वृक्ष है जो सामने, इस तरह से आंवले के वृक्ष के पास जाकर के पूजा करें और जागरण करें, जैसे हवन वगैरह पूजा इस तरह से करके और फिर जाके जागरण करना चाहिए, जो इसकी विधि है। इसमें मनुष्य सब पापों से छूट जाता है। यदि आंवले के पास जा कर के रात्रि में जागरण कर लिया तो सब पापों से छूट जाता है और सहस्त्र गोदानों का फल प्राप्त करता है। विप्रगण, यह व्रतों में उत्तम व्रत है जिसे मैंने तुम लोगों को बताया है। ऋषि बोले, भगवान इस व्रत की विधि बतलाइए, यह कैसे करें और, और कैसे पूर्ण होता है? इसके देवता नमस्कार मंत्र कौन से बताइए गए हैं? उस समय स्नान और दान कैसे किया जाता है? पूजन की कौन सी विधि है तथा इसके लिए मंत्र क्या है? यह सब बताने की यथार्थ कृपा करें। रूप में वर्णन कीजिए। भगवान विष्णु ने कहा, द्विजवरो, इस व्रत को तो उत्तम विधि है, उसको श्रवण करो। एकादशी को प्रातः काल दंत धावन करके, यानी मन, मंजन वगैरह करके, यह संकल्प करे कि हे पुंडरीकाक्ष, हे अच्युत, में एकादशी को निराहार रहकर दूसरे दिन भोजन करूंगा। आप मुझे शरण में रखें। ऐसा नियम लेने के बाद पतित, चोर, पाखंडी, दुराचारी, मर्यादा भंग करने वाले तथा गुरु पत्नी गामी मनुष्यों से वार्तालाप करें, अपना वार्तालाप न करें, न करें, वार्तालाप न करें। अपने मन को बस में रखते हुए नदी में, पोखरे में, कुएं में अथवा घर में स्नान करें। स्नान के पहले शरीर में मिट्टी लगाएं। मृतका लगाने का मंत्र: अश्वकांते रथकांते विष्णुकांते वसुंधरे मृत के हर में पापा जन्म कोटि समर्जितम।
वसुंधरे तुम्हारे ऊपर अश्व और रथ चला करते हैं तथा वामन अवतार के समय भगवान विष्णु ने भी तुम्हें अपने पैरों से नापा था। मुनि मृत्य के मैंने करोड़ों जन्मों के पाप किए, मेरे उन सब पापों को हर लो। स्नान मंत्र त्वं माता सर्वभूतानां जीवात्मं तत्वरक्षकम स्वेदाजोधिज जाति नाम रसानां पते नमः। स्नातोऽहं सर्वतीर्थेषु हृदये प्रश्नवर्णेषु च नदीषु देवखान्तेषु इंदु स्नानन्तु भवेता। जल की अधिष्ठात्री देवी मात, तुम संपूर्ण भूतों के लिए जीवन हो, वही जीवन में श्वेतमयी और अद्वितीय जाति के जीवों का <laughs> भी रक्षक है। तो, तो रसों के स्वामी तुम्हें नमस्कार है। आज मैं संपूर्ण तीर्थ कुंडों, झरनों, नदियों, देव संबंधी सरोवरों में स्नान कर चुका हूँ। मेरा यह स्नान उन, उन उक्त सभी स्नानों का फल देने वाला हो। विद्वान पुरुषों को चाहिए कि वह परशुराम जी को सोने की प्रतिमा बनवाए। प्रतिमा अपनी शक्ति और धन के अनुसार एक या आधे माह से स्वर्ण की होनी चाहिए। स्नान के पश्चात घर आकर पूजा और हवन करे। इसके बाद सब प्रकार की सामग्री लेकर आमल के वृक्ष के पास जाए। वहाँ वृक्ष के चारों जमीन झाड़ बुहाड़ करके, चारों ओर आंवले के चारों ओर जमीन झाड़ बुहाड़ करके इस तरह से शुद्ध पोत कर शुद्ध करे। शुद्ध की हुई भूमि में मंत्र पाठ पूर्वक जल से भरे हुए नवीन कलश की स्थापना करें। नवीन कलश की स्थापना करें। कलश के पंचरत्न और दिव्य गंधाद छोड़ दे। श्वेत चंदन से उसको चर्चित करे। कंठ में फूल की माला पहनावे। कंठ में फूलों की माला पहनावे। सब प्रकार के धूप की सुगंध फैलाए। जलते हुए दीपक की श्रेणी सजाकर रखे। तत्पश्चात यह है कि सब ओर से सुंदर एवं मनोहर दृश्य उपस्थित करे। पूजा के लिए नवीन छाता, जूता और वस्त्र भी मंगा कर रखे। कलश के ऊपर एक पात्र रखकर, कलश के ऊपर एक पात्र रखकर उसे दिव्य लाज और खीलों से भर दे, यानी उसमें कुछ कलश के ऊपर पात्र रखकर उसमें इस तरह से कुछ न कुछ रख दे। फिर उसके ऊपर स्वर्णमय परशुराम जी की स्थापना करे। विशोकाय नमा कहकर उसके चरणों की विश्व रूपेणाय नमा, विश्व रूपेणाय नमा, ये दोनों घुटनों की उग्राय नमा से, जांघों की दामोदराय नमा से, कटिभाग की पद्मभागाय नमा से।
नमासे। उदर की श्री बा, श्री बक्स धारण नमासे। बच्च स्थल की चरण के नमासे। बाई जा बा की गा, गादी ने नमा दानी बा की वैकुंठाय नमा कंठ की यज्ञ मुखाय नमा से मुख की विशोकाय नमा से नाभि की वासुदेवाय नमा से नेत्रों की वामनाय नमा से ललाट की सर्वाय नमा से संपूर्ण अंगों अंगों तथा मस्तक की पूजा करनी चाहिए। यही पूजा के मंत्र है। तदंतर भक्तिपूर्वक चित्त में शुद्ध फल के द्वारा देवादेव परशुराम को अर्घ प्रदान करे। अर्घ के मंत्र इस प्रकार है। नमस्ते देव देव जगदग्न नमोस्तते ग्रहणार्थामिमं दत्त मामलक्यायुतम हरे। देव देवेश्वर जय नंदन श्री विष्णु स्वरूप परशुराम जी, आपको नमस्कार है नमस्कार है। आंवले के फल के साथ दिया हुआ मेरा यह अर्घ ग्रहण किए। तदंतर भक्ति युक्त चित्त से जागरण करें नृत्य संगीत बाह्य धर्म उपाख्यान तथा श्री विष्णु संबंधी कथा वार्ता आदि के द्वारा वह रात्रि व्यतीत करे। उसके बाद भगवान विष्णु के नाम ले लेकर आमल की का वृक्ष की परिक्रमा 108 बार या अट्ठाईस बार करे। फिर सवेरा होने पर श्री हरि की आरती करे। ब्राह्मण की, की पूजा करके वहाँ की सभी सामग्री उसे निवेदन कर दे। परशुराम जी के कलश दो वस्त्र जूता आदि सभी वस्तुएँ दान कर दे। और यह भावना करे कि परशुराम जी के स्वरूप से भगवान विष्णु मुझ पर प्रसन्न हो। तत्पश्चात आमल की क्या स्पर्श करके उसकी प्रदक्षिणा करे और स्नान करने के बाद विधि पूर्वक ब्राह्मणों को भोजन करावे। तदंतर कुटुंबियों के साथ बैठकर स्वयं भी भोजन करे। ऐसा करने से जो पुण्य होता है वह सब बतलाता हूँ। सुनो, संपूर्ण तीर्थों के सेवन से पुण्य फल प्राप्त होता है तथा सब प्रकार के दान देने से फल मिलता है। वह सब उपयुक्त विधि के पालन से सुलभ होकर समस्त यज्ञों की अपेक्षा अभी अधिक फल मिलता है। इससे तनिक भी संदेह नहीं है। यह व्रत सब व्रतों में उत्तम है, जिसका मैंने तुमसे पूरा पूरा वर्णन किया है। वशिष्ठ जी कहते हैं, महाराज, इतना कहकर देव देवेश्वर भगवान विष्णु वही अंतर ध्यान हो गए। तत्पश्चात उन समस्त महर्षियों ने युक्त व्रता का पूर्ण रूप से पालन किया। नृपश्रेष्ठ, इसी प्रकार तुम भी इस व्रत का अनुष्ठान करना चाहिए। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, युधिष्ठिर, यह दुर्लभ व्रत मनुष्यों को सब पापों से मुक्त करने वाला है। बोलो एकादशी मैया की जय, बोलो आमले की एकादशी की जय।